जैसे मनें पूरो भरो सोचूँ मेरे पहरे देश पास्यों नमस्कार कल माग पुर्णिमा का परवथा माग का महिना विशेश रुप से नदियों, सरोरों और जल्स त्रोतों से जुड़ा हुआ माना जाता है हमारे सास्त्रों में कहा गया है मागे निमगना सलीले शुशीते, विमुक्त पापा तिदिवं प्रयांती हरखात माग महिने में किसी भी पवित्र जलाशे में सनान को पवित्र माना जाता है दुन्या के हर समाज में नदी के साथ जुड़ी ही कोईन कोई परंपरा होती ही है नदी तर्थ पर अनेक सभ्यताएं भी विक्षित हुई है हमारी सस्कृती क्योंकि हजारों वर्ष पुरानी है इसने इसका विस्तार हमारी हाँ और ज्यादा मिलता है भारत में कोई ऐसा दिन नहीं होगा जब देश के किसे ने किसी कौने में पानी से जुड़ा कोई उत्सव ना हो माग के दिनों में तो लोग अपना घर, परिवार, सुक, सुविदा छोड़कर पूरे महिने नदियों के किनारे कल्पवास करने जाते हैं इस बार हरिद्वार में कुम्ब भी हो रहा है जल हमारे लिए जीवन भी है, हस्था भी है और विकास की धारा भी है पानी एक तरह से पारस से भी ज़्यादा महत्वपूर है कहा जाता है पारस के स्पर्ष से लोहा सोने में परिवर्तित हो जाता है बैसे ही पानी का स्पर्ष जीवन के लिए जरूरी है विकास के लिए जरूरी है साथियों माग महिने को जल से जोडने का संभवत है एक और भी कारण है इसके बाद से ही सर्दियां खत्म हो जाती है और गर्मियों के दस्तर होने लगती है इसलिए पानी के सर्वक्षन के लिए हमें अभी से ही प्रयाश शुरू कर देने चाहिए कुछ दिनों बात मार्च महिने में ही 22 तारीकों वर्ल्ड वाटर डेवी है मुझे यूपी की आरैध्या जी ने लिखा है कि दुनिया में करोडों लोग अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा पानी की कमी को पुरा करने में ही लगा देते हैं बिन पानी सबसून ऐसे ही नहीं कहा गया है पानी के संकट को हल करने के लिए एक बहुत ही अच्छा मेसेज पस्चिम मंगार के उत्तर दिनाजपूर से सुजित जी ने मुझे भेजा है सुजित जी ने लिखा है कि प्रकृती ने जल के रुप में हमें एक सामुहिक उपहार दिया है इसलिए इसे बचाने की जिम्मेदारी भी सामुहिक है ये बात सही है जैसे सामुहिक उपहार है वैसे ही सामुहिक उत्तरदाईत में भी है सुजित जी की बात बिलकुल सही है नदी, ताला, जील, वर्षा या जमीन का पानी इससत हर किसी के लिए है साथियों एक समय था जब गाओं में कुएं, पोखर, इनकी देखवाल सम मिलकर करते थे अब ऐसा ही एक प्रयास लमिनाडू के तिरुवन्ना मलाई में हो रहा है यहां स्थानिये लोगों ने अपने कुओं को समरक्षित करने के लिए अभियान चलाया हुआ है यह लोग अपने इलाके में वर्षों से बंद पड़े सारवजनी कुओं को फिर से जिवीत कर रहे हैं मद्द प्रदेश के अग्रोधा गाओं की बबीता राजपूत जिर्भी जो कर रही हैं उससे आप सभी को प्रेणा मिलेगी बबीता जी का गाओं बुंदेल खंड में हैं उनके गाओं के पास कभी एक बहुत बड़ी जील थी जो सुख गई थी उन्होंने गाओं की ही दूसरी महलाओं को साख लिया और जील तक पानी ले जाने के लिए एक नहर बना दी इस नहर से बारिस का पानी सीधे जील में जाने लगा अभी जील पानी से भरी रहती हैं साथियों उत्रा खंड के बागेश्वर में रहने वाले जगदिश कुनियाल जी का काम भी बहुत कुछ सिखाता है जगदिश जी का गाउं और आसपास का ख्षेत्रा पानी की जरुरतों के लिए एक प्राक्ष्टरिक स्रोथ पर निरवर था लेकिन कही साल पहले इस स्रोथ सुख गया इसे पूरे इलाके में पानी का संकट गहराता चला गया जगदिश जी ने इस संकट का हल व्रक्षा रोपण से करने की ठानी उन्हें पूरे इलाके में गाउं के लोगों के साथ मिलकर हजारों पैड लगाए और आज उनके इलाके का सुख चुका वो जरुसरोत फिर से भर गया है साथियों पानी को लेकर हमें इसी तरह अपनी सामुही जिम्मेदारियों को समझना होगा भारत के ज़्यादातर हिस्सों में मैईजुन में बारुस शुरू होती है क्या हम अभी से अपने आसपास के जल सोतों के सभाई के लिए वर्षा जल के संचेन के लिए सो दिन का कोई अभियान शुरू कर सकते हैं इसी सोच के साथ अब से कुछ दिन बाद जल शक्ती मंत्रा ले द्वारा भी जल शक्ती अभियान catch the rain भी शुरू किया जा रहा है इस अभियान का मुल मंत्रा है catch the rain where it falls, when it falls गावों में, तालाव में, पोखरों के सभाई करवा लेंगे जल स्रोतों तक जार है पानी के रास्ते के रुकावटे दूर कर लेंगे तो जादा से जादा वर्षा जल का संचयन कर पाएंगे मेरे पहले देश्वासियों जब भी माग महिने और इसके अध्यात्मिक सामाजिक महत्व की चरचा होती है तो ये चरचा एक नाम के बीना पूरी नहीं होती ये नाम है संत रविधासजी का माग पुर्णिमा के दिन ही संत रविधासजी की जयंती होती है आज भी संत रविदास जी के शब्द उनका ज्ञान हमारा पत्प्रदर्शन करता है उन्होंने कहा था एकई माटी के सब भांडे सबका एको सरिजन हार रविदास व्यापई एकई घट भीतर सबको एकई घडे कुमार हम सभी एकी मिट्टी के बरतन हैं हम सभी को एकने ही घड़ा है संत रविदास जी ने समाज में व्यापत विकृतियों पर हमेशा खुल कर अपनी बात कही उन्होंने इन विकृतियों को समाज के सामने रखा उसे सुधारने की रहा दिखाई और तभी तो मिराजी ने कहा था गुरू मिलियार रएदास दीनी ज्यान की घुटकी ये मेरा सवभाग है कि मैं संत रविदास जी की जन्मस्थली वारानसी से जुड़ा हुआ हूँ संत रविदास जी के जीवन की अध्यात्मिक उचाई को और उनकी उर्जा को मैंने उस 13 स्थल में अनुभव किया है साथियों रविदास जी कहते थे करम बंधन में बंद रहियो फल की नात जियो आस कर्म मानुस का धर्म है सत भाखे रविदास अर्थात हमें निरंतर अपना कर्म करते रहना चाहिए फिर फल तो मिलेगा ही मिलेगा यानि कर्म से सिद्धी तो होती ही होती है हमारे युवाओं को एक और बात संत्रविधासी से जरूर सिखनी चाहिए युवाओं को कोई भी काम करने के लिए खुद को पुराने तौर तरीकों में बांधना नहीं चाहिए आप अपने जीवन को खुद ही तै करिए अपने तौर तरीके भी खुद बनाईए और अपने लक्ष भी खुद ही तै करिए अगर आपका विवेक आपका आत्म विश्वास मजूद है तो आपको दुनिया में किसी भी चीज़ से ड़नने की जरूरत नहीं है मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ क्योंकि कई बार हमारी वा एक चली आ रही सोच के दबाव में वो काम नहीं कर पाते जो करना वाकई उन्हें पसंद होता है इसलिए आपको कभी भी नया सोचने नया करने में संकोष नहीं करना चाहिए इसी तरह संत रजजाज जी ने एक और महत्वपुन संदेश दिया है यह संदेश है अपने पैरों पर खड़ा होना हम अपने सपनों के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहें यह बिल्कुल ठिक नहीं है जो जैसा है वैसा चलता रहे रविदाज जी कभी भी इसके पक्षमे नहीं थे और आज हम देखते हैं कि देश का युवा भी इस सोच के पक्षमे बिल्कुल नहीं है आज जब मैं देश के युवाओं में इनोवेटिव स्पिरिट देखता हूँ तो मुझे लगता है कि हमारे युवाओं पर संत रविदाज जी को जरूर गर्व होता मेरे पैरे देश वास्यों आज नेशनल साइश देवी है आज का दिन भारत के महान वैज्यानिक डॉक्टर सीवी रमन जी द्वारा की गई रमन इफेक्ट खोज को समर्पित है केरल से योगेश्वरन जी ने नमो एप पर लिखा है कि रमन इफेक्ट की खोज ने पूरी विज्ञान की दिशा को बदल दिया था इससे जुड़ा हुआ एक बहुत अच्छा संदेश मुझे नासिक के स्नेहिल जी ने भी भेजा है स्नेहिल जी ने लिखा है कि हमारे देश के अंगिनत वज्ञानिक है जिनके योगदान के बिना साइन्स से तनी प्रगति नहीं कर सकती थी हम जैसे दुनिया के दूसरे वज्ञानिकों के बारे में जानते है वैसे ही हमें भारत के वग्यानिकों के बारे में भी जानना चाहिए मैं भी मन की बात के इंस्रोताओं की बात से सहमत हूँ मैं जरूर चाहूंगा कि हमारी युवा भारत के वग्यानिक इतिहास को हमारे वग्यानिकों को जाने, समझे और खूप पढ़े साथियों जब हम साइंस की बात करते हैं तो कई बार इसे लोग फिजिक्स, केमेस्ट्री और फिर लेब्स तक ही सिमीद कर देते हैं लेकिन साइंस का विस्तार तो इससे कहीं ज़्यादा है और आत्मनिर भर भारत अभियान में साइंस की सक्ति का बहुत योगदान भी है हमें साइंस को लेब टू लेंड के मंतर के साथ आगे बढ़ाना होगा उधान के तौर पर हैदराबाद के चिंतला वेंकट रेडी जी है रेडी जी के एक डॉक्टर मित्र ने उन्हें एक बार विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारिया और उसके खत्रों के बारे में बताया रेडी जी के थान है उन्होंने सोचा कि वो इस समस्या के समाधान के लिए क्या कर सकते हैं इसके बाद उन्होंने मेहनत की और गेहूं चावज की ऐसी प्रजातियों को विक्सित की जो खास तोर पर विटामिन D से युक्त है। इसी मेहने उन्हें वर्ल्ड इंटलेक्ट्विल प्रॉपर्टी और नाशन जीनेवा से पेटेंट भी मिली है। यह हमारी सरकार का सोभाग है कि वेंकर ट्रेडी जी को पिछले साल पदमस्री से भी सम्मानित किया था। ऐसे ही बहुत इनोवेटिव तरीके से लदाक के उर्गेन फुद्सोग भी काम कर रहे हैं। उर्गेन जी इतनी उचाई पर और्गेनिक तरीके से खेती करके करीब 20 फसले उगा रहे हैं वो भी सैकलिक तरीके से। यानि वो एक फसल के वेश को दूसरी फसल में खात के तौर पर इसमाल कर लेते हैं। है रहे कमाल की बात। इसी तरह गुजरात के पाटन जीले में कामराज भाई चौधरी ने घर में ही सहजन के अच्छे बीज विफसित किये हैं। सहजन को कुछ लोग सरगवा बोलते हैं, इसे मोरिंगा या ड्रम स्ट्रिक भी कहा जाता है। अच्छे बीजों की मदद से जो सहजन पैदा होता है, उसकी क्वालिटी भी अच्छे होती हैं। अपनी उपज को वो अप तमिलनाडू और पस्चिम मंगाल भेज कर अपनी आई भी बढ़ा रहे हैं। साथियों, आजकल चिया सिर्स का नाम आप लोग बहुत सुनते होंगे। हेल्थ एवर्नेस से जुड़े लोग इसे काफी महत्तो देते हैं और दुनिया में इसकी बड़ी मांग भी है। भारत में इसे जादा तर भार से मंगाते हैं। लेकिन अब चिया सिर्स में आत्मनिर भरता का बिड़ा भी लोग उठा रहे हैं। ऐसे ही यूपी के बारामंकी में हरिस्द्र जी ने चिया सिर्स की खेती शुरू की है। चिया सिर्स की खेती उनकी आई भी बढ़ाएगी और आत्मनिर भर भारत अभ्यान में मदद भी करेगी। साथ्यों एग्रिकल्चर वेस्ट से वेल्ट क्रियेड करने की भी कई प्रयोग देश भर में सबलतापुर्वक चल रहे हैं। जैसे मदुरे के मुरगे संजी ने केले के वेस्ट से रस्षी बनाने की एक मशीन बनाई है। मुरगे संजी के इस इनोवेशन से परियावलन और गंद की का भी समाधान होगा। और किसानों के लिए अतिरिट आयका रास्था भी वनेगा। साथियों मन की बात के सुड़ताओं को इतने सारे लोगों के बारे में बताने का मेरा मकसद यही है कि हम सभी इन से प्रेरे नाले जब देश का हर नागरिक अपने जीवन में विज्ञान का विस्तार करेगा हर क्षेतर में करेगा तो प्रकति के रास्ते भी खुलेंगे और देश आत्मनिर्वर हुई बनेगा और मुझे विश्वात है यह देश का हर नागरिक कर सकता है मेरे पहरे साथियों कोलकाता के रंजन जी ने अपने पत्रे में बहुती दिल्चस्प और बुनियादी सवाल पूछा है और साथ ही बहतरिन तरीके उसका जवाब भी देने की कोशिश की है वे लिखते हैं कि जब हम आत्मनिर्वर होने की बात करते हैं तो इसका हमारे लिए क्या आर्थ होता है इसी सवाल के जवाब में उन्होंने खुदी आगे लिखा है कि आत्म निर्भर भारत अब्यान के बल एक government policy नहीं है बलकि एक national spirit है वो मानते हैं कि आत्म निर्भर होने का अर्थ है कि अपनी किस्मत का फैसला खुद करना यानि स्वयम अपने भाग्य का नियनता होना रंजन बाबु की बात सो टका सही है उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं ये भी कहूंगा कि आत्म निर्भरता की पहली शर्ट होती है अपने देश की चीजों पर गर्व होना अपने देश के लोगों द्वारा बनाई वस्तुओं पर गर्व होना जब प्रतेग देश्वासी गर्व करता है प्रत्तिक देश्वा सी जुड़ता है तो आत्मनिर भर भारत सिर्फ एक आर्थिक अभ्यान नह रहकर एक नेशनल स्पिरिट बन जाता है जब आस्मान में हम अपने देश में बने fighter plane टेजस को कलाबाजिया खाते देखते हैं जब भारत में बने tank भारत में बनी missile है हमारा घौरो बढ़ाते हैं जब समरुद्द देशों में हम metro train के मेडी निंडिया कोचेच देखते हैं जब दरजनों देशों तक मेडी निंडिया करोना वेक्सिन को पहुँचते ही देखते हैं तो हमारा माथा और उंचा हो जाता है और ऐसा ही नहीं है कि बड़ी-बड़ी चीजें ही भारत को आत्मने दिर्वर बनाएगी। भारत में बने कपड़े, भारत के टेलेंटेड कारीगरों द्वारा बनाया गया हेंडिक्राप का सामान, भारत के इलेक्ट्रोनिक उपकरन, भारत के मोबाईल, हर छेत्र में हमें इस गवरों को बढ़ाना होगा। जब हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सही मायने में आत्मनिर भर बन पाएंगे। और सात्यों, मुझे खुशी है कि आत्मनिर भर भारत का ये मंत्रव देश के गाउं गाउं में पहुँच रहा है। बिहार के बेतिया में यही हुआ है, जिसके बारे में मुझे मेडिया में पढ़ने को मिला, बेतिया के रहने वाले प्रमोजी दिल्ली में एक टेक्निशन के रूप में LED बल्ब बनाने वाली फैक्टरी में काम करते थे। उन्होंने इस फैक्टरी में कायर करने के दोरान पूरी प्रक्रिया को बहुत बारिके से समझा। लेकिन कॉरोन के दोरान प्रमोजी को अपने घर वापिस लोटना पड़ा अब जानते हैं लोटने के बाद प्रमोजी ने क्या किया उन्होंने खुद LED बल्ब बनाने के छोटी सी unity चुरू कर दी उन्होंने अपने खेत्रे के कुछ इवाओं को साथ लिया और कुछी महिनों में फैक्टरी वरकर से लेकर फैक्टरी ओनर बनने तक का सफर पूरा कर दिया वह भी अपने ही घर में रहते हुए एक और उदार है यूपी के गड मुक्तेश्वर का गड मुक्तेश्वर से सिमान संतोष जी ने लिखा है कि कैसे कुरोना काल में उन्होंने आपदा को अवसर में बढ़ला संतोष जी के पूर्खे शांदार कारीगर थे चटाई बनाने का काम करते थे कुरोना के समय जब बाकी काम रुके तो इन लोगों ने बड़ी उर्जाव और उत्सा के साथ चटाई बनाना शुरू किया जल्द ही उन्हें न केवल उत्तपदेश बलकि दूसरे राज्यों से भी चटाई के ओर्डर मिलने शुरू हो गए संतोस जी ने यह भी बताया है इस से इस खेत्र की सेंकडों साल पुरानी खुबसुरूत कला को भी एक नई ताकत मिली है साथियों देश भर में से कई उदारण हैं जहां लोग आत्म निर्भर्थ भारत भ्यान में इसी तरह अपना योगदान दे रहे हैं आज यही एक भाव बन चुका है जो आम जनों के दिलों में प्रवाहित हो रहा है मेरे प्यारे देश स्वास्यों मैंने नमो एप पर गुडगाओं निवासी मयूर की एक इंटरेस्टिंग पोस्ट देखी वे पैशने एक बड़ वाचर और नेचर लवर है मयूर जी ने लिखा है कि मैं तो हर्याना में रहता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप असम के लोगों और विशेश रुप से काजी रंगा के लोगों की चर्चा करें मुझे लगा कि मयूर जी राईनोज के बारे में बात करेंगे जिने वहां का गवरो कहा जाता है लेकिन मयूर जी ने काजी रंगा में वाटर फाल्स की संख्या में हुई बडोदरी को लेकर असम के लोगों की सरहना के लिए कहा है मैं डून रहा था कि हम वाटर फाल्स को साधान सब्दों में क्या कह सकते हैं तो एक शब्द मिला जल पक्षी ऐसे पक्षी जिनका बसेरा पैड़ो पर नहीं पानी पर होता है जैसे बतक वगएरे हैं काजी रंगा नेशनल पार्क एंटाइगर रिजर आथोरिटी कुछ समय से एन्यूल वाटर फाल्स सेंसंस करती आ रही है इस सेंसस से जल पक्षी की संख्या का पता चलता है और उनके पसंद्दा हैविटयर की जानकारी मिलती है अभी दो-तिन सब्ता पहले ही सर्वेट फिर हुआ है आपको भी जानकर खूशी होगी कि इस बार जल पक्षी की संख्या पिछले वर्ष की तुलना में करीब 175 प्रतिशक जदा आई है इस सेंसस के दोरान काजी रंगा नेशनल पार्क में बर्ष की कूल 112 स्पेसिस को देखा गया है इन में से 58 स्पेसिस यूरोप, सेंटरल एशिया और इस्ट एशिया सही दुनिया के विविन हिस्सों से आए winter migrants है इसका सबसे महतोपुण कारण यह है कि हैं बहतर water conservation होने के साथ human interference बहुत कम है वैसे कुछ मामलों में positive human interference भी बहुत महतोपुण होता है असम के स्ज़ादव पाएंग को ही देख लीजिए आप मैंसे कुछ लोग उनके बारे में जरूर जानते होंगे अपने कारियों के लिए उन्हें पदम सम्मान मिला है स्री जादव पाएंग वो सक्स हैं जिनोंने असम्मे मजूली आइलेंड में करीब 300 हेक्टर प्लांटेशन में अपना सक्रिय योगदान दिया है वेवन सवरक्षन के लिए काम करते रहे हैं और लोगों को प्लांटेशन एवं बायोडाइवर्सिटि के कंजर्वर्शन को लेकर परेदित करने में भी जूटे हुई हैं साथियों असम्मे हमारे मंदिर भी प्रकूती के सवरक्षन में अपनी अलगी भूमी का निभा रहे हैं यदि आप हमारे मंदिरों को देखेंगे तो पाएंगे कि हर मंदिर के पास तालाब होता है हजो स्थित हयाग्रिव मधेब मंदिर सोनितपूर के नागशंकर मंदिर और गुहाटी में स्थित उगरतारा टेंपल के पास इस प्रकार के कई तालाब है इनका उपयोग दिलुप्त होते कच्छूओं की प्रजातियों को बचाने के लिए किया जा रहा है असम में कच्छूओं की सबसे अधिक प्रजातिया पाई जाती है मंदिरों के ये तालाब, कच्छूओं के सवरक्षन, प्रजनन और उनके बारे में प्रक्ष्रिक्षन के लिए एक बहतरीन स्थल्ब बन सकते हैं मेरे पहले देशवासियों, कुछ लोग समझते हैं कि इनोवेशन करने के लिए आपका साइंटेस होना जरूरी है कुछ सोचते हैं कि दूसरों को कुछ सिखाने के लिए आपका टीचर होना जरूरी है इस सोच को चुनोती देने वेलने व्यक्ति हमेशा सरहानिय होते हैं अब जैसे क्या कोई किसी को सोल्जर बनने के लिए प्रसिक्षित करता है तो क्या उसको सहिनिक होना जरूरी है आप सोच रहे होंगे कि हाँ जरूरी है लेकिन यहाँ थोड़ा सा ट्विष्ट है माई गौपर कमलकान जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साजा की है जो कुछ अलग बात कहती है ओडिसा में अराखुडा में एक सज्जन है नायकसर वैसे तो इनका नाम सिलु नायक है पर सब उन्हें नायकसर ही बुलाते हैं दरसल वे मैन अनमिशन है वो उन युवाओं को मुप्त में प्रसिक्षित करते हैं जो सेना में शामिल होना चाहते हैं नायकसर के और्गनेशन का नाम महागुरू बटलियन है इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर इंटर्व्यूस तक और राइटिंग से लेकर ट्रेनिंग तक इन सभी पहलूँ के बारे में बताये जाता है आपको यह जानकर हरानी होगी कि उन्होंने जिन लोगों को प्रस्रिक्षिन दिया है उन्होंने थल से ना, जल से ना, वायू से ना CRPF, BSF ऐसे यूनिफार्म फोर्सिस में अपनी जगह बनाई है वैसे आप यह जानकर भी आस्चेले से भर जाएंगे कि सिलू नायक जिने खुद उडिसा पुलीस में भरती होने के लिए प्रयास गया था लेकिन वो सफल नहीं हो पाए इसके बावजूद उन्होंने अपने प्रशिक्षन के दम पर अनेक युवाओं को राष्ट सेवा के योगे बनाया है आईए हम सब मिलकर नायक सर को सुपामना दे कि वह हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तयार करें साथियों कभी कभी बहुत छोटा और साधान सा सवाल भी मन को जगजोर जाता है इस सवाल लंबे नहीं होते हैं बहुत सिंपल होते हैं फिर भी भी हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कुछ दिन पहले हाइदरबाद की अपणना रेडी जी ने मुझसे ऐसा ही एक सवाल भूशा उन्होंने कहा कि आप इतने साल से पी एम है इतने साल सी एम रहे क्या आपको कभी लगता है कि कुछ कमी रह गई अपानाजी का सवाल बहुत सहज है लेकि उतना ही मुश्किल भी मैंने इस सवाल पर विचार किया और खुद से कहा मेरी एक कमी यह रही कि मैं दुनिया की सबसे प्राचीन भाषा तमिल सिखने के लिए बहुत प्रयास नहीं कर पाया मैं तमिल नहीं सिख पाया एक ऐसी सुन्दर भासा है जो दुनिया भर में लोग प्रिये हैं। बहुत से लोगों ने मुझे तमील लिटरेचर की क्वालिटी और इसमें लिखी गई कवीताओं की गहराय के बारे में बहुत कुछ बताया है। भारत ऐसी अनेग भासाओं के स्थली हैं जो हमारी संस्कृ और गवरों का प्रतीक है। भाषा के बारे में बात करते हुए मैं छोटी सी इंट्रेस्टिंग क्लीप आप सब के साथ साजा करना चाहता हूं। इश्य उपरी भागे भर्तते अहम एकता मुर्तियाहा कार्य करता अस्ति सर्दार वल्लब्भाई पटे लहा लोहा पूरुशह इति उच्यते। पंदरा से जादा गाइड धारा प्रभा संस्कृत में लोगों को गाइड करते हैं। अब मैं आपको एक और आवाज सुनवाता हूं। अब मैं लोगों करते हैं। आप भी इसे सुनकर हैरान हो गए होंगे। दरसल यह संस्कृत में की जा रही क्रिकेट कमेंटरी है। वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालों के बीच एक क्रिकेट टूर्णामेंट होता है। यह महाविद्यालों है, शास्त्रार्थ महाविद्याले, स्वामी वेदान्ती वेधपित्यापिट, श्री ब्रह्मवेध विद्याले और इंटरनेशनल चंद्रमवली Charitable Trust। इस टूर्णामेंट के मैचों के दोरां कॉमेंटरी संस्कृत में भी की जाती है। अभी मैंने उस कॉमेंटरी का एक भूत ही छोटा सा हिस्सा आपको सुनाया। यही नहीं इस टूर्णामेट में खिलाडी और कमेंटेटर पारंपारिक परिधान में नजर आते हैं एदि आपको एनरजी, एकसाइडमेंट, सस्पेंस सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की कमेंटरी सुननी चाहिए टीवी आने से बहुत पहले स्पॉर्ट्स कमेंटरी हुई वो माध्यम थी जिसके जरिये, क्रिकेट और होकी जैसे खेलों का रोमांच देज भर के लोग महसूस करते थे पैनिस और फुटबॉल मैचों के कमेंटरी भी बहुत अच्छी तरह से पेश की जाती है हमने देखा है कि जिन खेलों में कमेंटरी समुरुद है उनका प्रचार प्रसार बहुत तेजी से होता है हमारे यहां भी बहुत से भारतिय खेल हैं लेकिन उनमें कमेंटरी कल्चर नहीं आया है और इस वज़े से वो लुप्त होने के स्थिती में है मेरे मन में एक विचार है क्यों न अलग-अलग स्पोर्ट्स और विशेश कर भारतिय खेलों की अच्छी कमेंटरी अधिक से अधिक भाशाओं में हो हमें इसे प्रुचाइत करने के बारे में जरूर सोच रहा चाहिए मैं खेल मंत्रा ले और प्राइवेट संस्तान के सयोग्यों से इस बारे में सोचने का आगर करूगा मेरे प्यारे युवासाथियों आने वाले कुछ महने आप सब की जीवन में विशेश महत्वरक्त हैं अधिक तर युवासाथियों के एक्जाम्स परिक्षाएं होगी आप सबको याद है ना वारियर बनना है वारियर नहीं हंसते हुए एक्जाम देने जाना है और मुस्कराते हुए लोटना है किसी और से नहीं अपने आप से ही स्फर्धा करनी है परियापत निंद भी लेनी है और टाइम मैनेजमेंट भी करना है खेलना भी नहीं छोड़ना है क्योंकि जो खेले वो खेले रिविजन और याद करने के स्मार्ट तरीके अपनाने है यानि कुल मिलाकर इन एक्जाम्स में अपने बेस्ट को बहार लाना है आप सोच रहे होंगे यह सब होगा कैसे हम सब मिलकर यह करने वाले हैं हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी हम सब करेंगे परिक्षा पे चर्चा मेरी आप सभी एक्जाम वारियर से पैरेंट से और टीचर से रिक्वेस्ट हैं कि अपने अनुभव अपने टीप्स जरूर शेर करें आप माई गौव पर शेर कर सकते हैं नरेंद मोदी एप पर शेर कर सकते हैं इस बार की परिक्षा पे चर्चा में युवाओं के साथ पैरेंट्स और टीचर्स भी आमतित हैं कैसे पार्टिसिपेट करना है कैसे प्राइक जीतने हैं कैसे मेरे साथ डिस्कुसन का अउसर पाना है यह सारी जानकारियां आपको माई गौव पर मिलेगी अब तक एक लाग से अधिक विद्यार सी करीब 40,000 पैरेंट्स और 10,000 टीचर भाग ले चुके हैं आप भी आज ही पार्टिसिपेट कीजिए इस कोरोना के समय में मैंने कुछ समय निकालकर एक्जाम वारियर बुक में भी कई नए मंत्र जोड दिये हैं अब इसमें पैरेंट्स के लिए भी कुछ मंत्र एड किये गये हैं इन मंत्रों से जुड़ी धेर सारी इंट्रेस्टिंग एक्टिविटीज नरेंद्र मोदी एप पर दी हुई हैं जो आपके अंदर के एक्जाम वारियर को इगनाइट करने में मदद करेगी आप इनको जरूर ट्राय करके देखिए सबी वासाथियों को आने वाली परिक्ष इसलिए आप मैंसे बहुत से लोगों के लिए काफी व्यस्तता भी रहेगी अब जिस तरह से देश में आर्थिक गतिविधियां तेज हो रही हैं उससे हमारे व्यापारी और उद्यमी साथियों की व्यस्तता भी बहुत बढ़ रही हैं इन सारे कारियों के बीश हमें कोरोन से साउधानी कम नहीं करनी हैं आप सब स्वस्त रहेंगे खुश रहेंगे करतव्यपत पर डटे रहेंगे तो देश तेजी से आगे बढ़ता रहेगा आप सभी को त्योहारों के अग्रिम शुपकामनाएं साथ साथ कोरोना के समन में जो भी नियमों का पानन करना है उसमें कोई धिलाई नहीं आनी चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद